ओम शांति। बाप दादा मधुबन। आज की मधुर मुरली। एक चार दो हज़ार चौबीस। मीठे बच्चे, तुम्हारा यह जीवन देवताओं से भी उत्तम है, क्योंकि तुम अभी रचयिता और रचना को यथार्थ जानकर आस्तिक बने हो। प्रश्न, संगम युगी ईश्वरी परिवार की विशेषता क्या है, जो सारे कल्प में नहीं होगी? उत्तर, इसी समय स्वयं ईश्वर बाप बनकर तुम बच्चों को संभालते हैं, टीचर बनकर पढ़ाते हैं और सदगुरु बनकर तुम्हें गुल गुल फूल बनाकर साथ ले जाते हैं। सतयुग में देवी परिवार होगा, लेकिन ऐसा ईश्वरी परिवार नहीं हो सकता। तुम बच्चे अभी बेहद के संन्यासी भी हो, राजयोगी भी हो, रजाई के लिए पढ़ रहे हो। ओम शांति। यह स्कूल व पाठशाला है, किसकी पाठशाला है? आत्माओं की पाठशाला। यह तो जरूर है, आत्मा शरीर बगैर कुछ सुन नहीं सकती। जब कहा जाता है आत्माओं की पाठशाला तो समझना चाहिए आत्मा शरीर बगैर तो समझ नहीं सकती। फिर कहना पड़ता है जीव आत्मा। अभी जीव आत्माओं की पाठशाला तो सभी है। आज की मुरली से मुख्य दस पॉइंट। पहली पॉइंट, भक्ति मंदिर टिकाड़ों आदि में होती है। इसमें कौन पढ़ाते हैं? भगवान वाच। और कोई भी पाठशाला में भगवान वाच होता ही नहीं। दूसरी पॉइंट, अभी सब काम चिता पर बैठकर जलकर काले हो गए हैं। मैं आकर सबको वापस ले जाता हूँ। तीसरी पॉइंट, यह लक्ष्मी नारायण विश्व के मालिक थे। यह चौरासी जन्म भोग फिर ऐसे बन रहे हैं। चौथी पॉइंट, तुम जानते हो सतयुग में अपार सुख है जो कभी बाप को याद करने की दरकार भी नहीं रहता है। गायन है, दुख में सिमरन सब करें, सुख में करे न कोई। पांचवी पॉइंट, तुम कलयुग अंत तक यह खेल है जो फिरना ही है, इसको सिवाय बाप के कोई समझा ना सके। तुम सब ब्रह्मा कुमार कुमारियाँ हो, तुम ब्राह्मण हो, ईश्वरी संतान हो। छठवीं पॉइंट, सतगुरु एक है, कहते हैं सतगुरु अकाल। परमपिता परमात्मा एक ही सतगुरु है। सातवीं पॉइंट, बाप ने हम सो सो हम का मंत्र भी समझाया है। वह कह देते हैं आत्मा सो परमात्मा, परमात्मा सो आत्मा, हम सो सो हम। बाप कहते हैं आत्मा सो परमात्मा कैसे बन सकती है?
आठवीं पॉइंट, बच्चे बाप को पहचानते भी हैं, समझते भी हैं कि बाप पढ़ा रहे हैं, उनसे बेहद का वर्षा मिलना है। नौवीं पॉइंट, बच्चे कहते बाबा हम घड़ी घड़ी भूल जाते हैं, तदबीर कराने वाला तो एक ही बाप है। दसवीं पॉइंट, यह तो एक्स्ट्रा पुरुषार्थ किसको अलग कराते नहीं, एक्स्ट्रा पुरुषार्थ माना ही टीचर टीचर कुछ कृपा करते हैं, खास टाइम दे पढ़ाते हैं, जिससे वह जाति पढ़कर होशियार होते हैं। अच्छा, धारणा के लिए मुख्य सार पहली पॉइंट, सारी दुनिया अब कब दाखिल होनी है, विनाश सामने है, इसलिए कोई से भी संबंध नहीं रखना है। अंतकाल में एक बाप ही याद रहे। दूसरी पॉइंट, श्याम से सुंदर पतित से पावन बनने का यह पुरुषोत्तम संगम युग है। यही समय है उत्तम पुरुषोत्तम बनने का। सदा इसी स्मृति में रह स्वयं को कौड़ी से हीरे जैसा बनाना है। वरदान आज बाबा ने दिया सभी को, ज्ञान धन द्वारा प्रगति के सब साधन प्राप्त करने वाले पद्मा पदम पति भव। स्पष्टीकरण, ज्ञान धन स्थूल धन की प्राप्ति सता कराता है। जहाँ ज्ञान धन है वहाँ प्रगति सता दासी बन जाती है। ज्ञान धन से प्रगति के सब साधन सता समाप्त, प्रगति के सब साधन सता प्राप्त हो जाते हैं, इसलिए ज्ञान धन सब धन का राजा है। जहाँ राजा है वहाँ सर्व पदार्थ स्वतः प्राप्त होते हैं। यह ज्ञान धन ही पद्मा पदमपति बनाने वाला है। परमात्मा और व्यवहार को स्वतः सिद्ध करता है। ज्ञान धन में इतनी शक्ति है जो अनेक जन्मों के लिए राजाओं का राजा बना देती है। स्लोगन आज बाबा ने दिया, कल्प कल्प की विजयी हूँ। यह रूहानी नशा इमर्ज हो तो माया जीत बन जाएंगे। ओम शांति।